सिद्ध करें कि प्रश्न चौंतीस अभी हल करेंगे। तो प्रश्न चौंतीस है एक प्लस साइन थीटा बटा एक माइनस साइन थीटा का अंडर रूट बराबर एक प्लस साइन थीटा बटा कॉस थीटा बराबर लाना है sec theta plus tan theta. तो ये है प्रश्न। तो सबसे पहले हम बायां पक्ष लेंगे। तो ये बायां पक्ष है, ये क्या है, मध्य पक्ष है और ये है दायां पक्ष। तो सबसे पहले बायां पक्ष लेंगे यानी इसको, और मध्य पक्ष लाएंगे उसके बाद, और फिर मध्य पक्ष से दायां पक्ष लेके आ जाएंगे। तो लिखेंगे यहाँ पे बायां पक्ष बराबर एक प्लस एक प्लस साइन थीटा बटा एक माइनस साइन थीटा का अंडर रूट। तो इसको हम लिख लेंगे एक प्लस साइन थीटा बटा एक माइनस साइन थीटा। अब यहाँ पे एक माइनस यानी माइनस में है तो हम एक प्लस साइन थीटा से गुना करेंगे अंश को भी और हर को भी, ठीक है। तो एक प्लस साइन थीटा इस तरह पहले इसको कोष्टक में कर लेंगे, यानी यहाँ पे जो चिन्ह रहेगा उसका उल्टा चिन्ह से, जैसे यहाँ पे माइनस है तो प्लस यानी प्लस में लेंगे, एक प्लस साइन थीटा बटा एक प्लस साइन थीटा से गुना कर देंगे। तो एक प्लस साइन थीटा को भी एक प्लस साइन थीटा से गुना करेंगे और एक माइनस साइन थीटा को भी एक प्लस साइन थीटा से गुना कर देंगे और इसका अंडर रूट है।
तो इस तरह इसको हम लिख लेंगे। अब देखिए एक प्लस साइन थीटा गुना एक प्लस साइन थीटा, यानी दो बार एक ही चीज़ गुना हो रहा है, तो हम इसका वर्ग दे देंगे, यानी एक प्लस साइन थीटा का वर्ग बटा, अब यहाँ पे a minus b into a plus b के फॉर्मूला पे है, ए माइनस बी इंटू यानी गुना ए प्लस बी, तो ए के जगह पे एक है, बी के जगह पे क्या है, साइन थीटा है, तो a minus b into a plus b होता है a square minus b square, यानी एक का वर्ग ए स्क्वायर यानी ए, ए के जगह पे एक है तो एक का वर्ग तो एक ही हो जाएगा, minus b square, b square यानी साइन थीटा का स्क्वायर यानी साइन स्क्वायर थीटा लिख लेंगे का अंडर रूट। तो इस तरह लिख लेंगे इसको। अब इसको इस तरह लिख सकते हैं, देखिए एक प्लस साइन थीटा का वर्ग बटा एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा, तो एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा होता है कॉस, कॉस स्क्वायर थीटा, ठीक है, क्योंकि sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा, तो एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा के जगह पे क्या लिख देंगे, कॉस स्क्वायर थीटा। अब इसका अंडर रूट, अब इसको हम इस तरह लिख सकते हैं, देखिए अंडर रूट है, ठीक है, तो एक प्लस साइन थीटा का वर्ग है यानी एक प्लस साइन थीटा बटा कॉस थीटा, तो अंडर रूट में है इसलिए जो भी स्क्वायर है उसको स्क्वायर हटा देंगे बस, क्योंकि अंडर रूट है। तो एक प्लस साइन थीटा का वर्ग है तो उसका अंडर रूट क्या हो जाएगा, एक प्लस साइन थीटा और कॉस स्क्वायर थीटा है, तो अंडर रूट हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, सिर्फ कॉस थीटा। तो ये आ गया हमारा मध्य पक्ष, तो लिख देंगे मध्य पक्ष, यानी मध्य पक्ष आ चुका है। अब हमें लाना है दायां पक्ष, तो देखिए हम इसको लिख सकते हैं इस तरह से, एक बटा एक बटा cos theta plus sine theta बटा कॉस थीटा, इस तरह हम इसको लिख सकते हैं। देखिए यहाँ पे लघुत्तम लेकर के, यहाँ पे लघुत्तम है कॉस थीटा, ठीक है, तो उसको अलग अलग कर लेंगे, यानी एक बटा कॉस थीटा जोड़ साइन थीटा बटा कॉस थीटा, तो सेक थीटा का उल्टा होता है कॉस थीटा, तो एक बटा कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा सेक थीटा, और साइन थीटा बटा कॉस थीटा होता है टेन थीटा, तो हम लिख देंगे यहाँ पे टेन थीटा। टेन थीटा बराबर क्या होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा। तो ये आ गया हमारा दायां पक्ष, तो लिख देंगे बराबर दायां पक्ष। प्रश्न पैंतीस, साइन स्क्वायर थीटा बटा एक माइनस कॉस थीटा बराबर एक प्लस सेक थीटा बटा सेक थीटा। तो ये लाना है हमें, ये प्रश्न है साइन स्क्वायर थीटा बटा एक माइनस कॉस थीटा बराबर एक प्लस सेक थीटा बटा सेक थीटा। तो हम बायां पक्ष ले लेते हैं सबसे पहले, तो बायां पक्ष बराबर है साइन स्क्वायर थीटा बटा एक माइनस कॉस थीटा। अब देखिए इसको हम इस तरह लिख लेंगे, साइन स्क्वायर थीटा बटा एक माइनस कॉस थीटा गुना, अब देखिए यहाँ पे माइनस है, एक माइनस कॉस थीटा है, तो हम गुना करेंगे एक प्लस कॉस थीटा से। तो एक प्लस कॉस थीटा से अंश को भी यानी साइन स्क्वायर थीटा को भी गुना करेंगे और एक प्लस कॉस थीटा से एक माइनस कॉस थीटा को भी गुना करेंगे और इस तरह कोष्टक में इसको कर देंगे। अब इसको लिख लेंगे sine square theta into एक प्लस कॉस थीटा बटा, अब यहाँ पे है एक माइनस कॉस थीटा गुना एक प्लस कॉस थीटा, यानी ए माइनस बी गुना ए प्लस बी। तो ए के जगह पे एक है, बी के जगह पे है कॉस थीटा, तो A minus B into A plus B क्या होता है, ए स्क्वायर, यानी ए स्क्वायर मतलब एक का वर्ग माइनस कॉस थीटा का वर्ग क्या हो जाएगा, cos square, cos square theta. तो A minus B into A plus B बराबर ए स्क्वायर, यानी एक का वर्ग तो एक ही होगा तो एक ही लिख लेंगे यहाँ पे, एक का वर्ग एक होगा तो एक लिख लेंगे, माइनस कॉस थीटा का स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा। अब इसको हम लिख सकते हैं साइन स्क्वायर थीटा इंटू एक प्लस कॉस थीटा बटा, अब देखिए एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा बराबर होता है साइन स्क्वायर थीटा, क्या होता है साइन स्क्वायर थीटा, क्योंकि sine square theta plus cos square theta बराबर एक होता है, तो साइन स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा एक माइनस कॉस स्क्वायर थीटा। अब यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा को काट देंगे, क्या आ गया एक प्लस कॉस थीटा, क्या आ गया एक प्लस कॉस थीटा। तो यहाँ पे मेरे पास आ गया है एक प्लस कॉस थीटा। अब देखिए, अब हम जानते हैं कि सेक थीटा का उल्टा होता है कॉस थीटा, या कॉस थीटा का उल्टा होता है सेक थीटा। तो हम लिख लेंगे एक प्लस एक बटा सेक थीटा, इस तरह लिख लेंगे इसको, यानी कॉस थीटा बराबर क्या होता है एक बटा सेक थीटा। अब देखिए सेक थीटा यहाँ पे लघुत्तम लेंगे, सेक थीटा लघुत्तम लेंगे तो सेक थीटा गुना एक सेक थीटा हो जाएगा, और यहाँ पे जोड़ एक, तो कितना आ गया सेक थीटा जोड़ एक बटा सेक थीटा। तो इसको हम इस तरह लिख सकते हैं एक जोड़ सेक थीटा बटा सेक थीटा, एक जोड़ सेक थीटा बटा सेक थीटा। तो यानी एक को इस पहले लिख देंगे और फिर सेक थीटा लिखेंगे, तो एक ही बात है, सेक थीटा प्लस सेक लिखें चाहे एक प्लस सेक थीटा लिखें। तो ये आ गया हमारा दायां पक्ष, तो लिख देंगे बराबर दायां पक्ष।
प्रश्न छत्तीस, तो छत्तीस में है एक माइनस साइन थीटा बटा एक प्लस साइन थीटा बराबर एक माइनस साइन थीटा बटा एक माइनस साइन थीटा बटा कॉस थीटा का वर्ग बराबर हमें लाना है sec theta minus tan theta का वर्ग। तो ये हो गया बायां पक्ष, ये हो गया मध्य पक्ष और ये हो गया दायां पक्ष। तो सबसे पहले हम बायां पक्ष लेंगे, तो लिखेंगे यहाँ पे बायां पक्ष बराबर क्या दिया हुआ है, एक माइनस साइन थीटा बटा एक प्लस साइन थीटा। तो इसको हम इस तरह लिख लेंगे, एक माइनस साइन थीटा बटा एक प्लस साइन थीटा गुना एक माइनस साइन थीटा बटा एक माइनस साइन थीटा, और इसको कोष्टक में कर लेंगे सबको। तो ये कैसे हो गया, देखिए यहाँ पे प्लस का चिन्ह है, एक प्लस साइन थीटा। तो हल करने के लिए हम क्या करेंगे, एक माइनस साइन थीटा से अंश को भी गुना करेंगे और हर को भी गुना करेंगे। यहाँ पे देखिए प्लस का चिन्ह है तो इसका उल्टा यानी माइनस से हम ऊपर नीचे गुना कर देंगे एक माइनस साइन थीटा से। तो ये अपने मन से करेंगे क्योंकि एक माइनस साइन थीटा एक माइनस साइन थीटा कट जाएगा, आ जाएगा जो पहले से है। इसीलिए इस ऊपर नीचे दोनों से अगर गुना कर दिए अंश और हर से एक ही चीज़, तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अब देखिए एक माइनस साइन थीटा गुना एक माइनस साइन थीटा क्या हो जाएगा, एक माइनस साइन थीटा का वर्ग हो जाएगा बटा, तो दो बार गुना हो रहा है, एक माइनस साइन थीटा गुना एक माइनस साइन थीटा, तो एक माइनस साइन थीटा का वर्ग। अब देखिए a plus b into a minus b, a plus b into a minus b, तो a plus b into a minus b क्या होता है, ए स्क्वायर, यानी एक का वर्ग, ए स्क्वायर, तो ए के जगह पे एक है तो एक का वर्ग एक हो जाएगा, और साइन थीटा का वर्ग क्या होगा, साइन स्क्वायर थीटा। अब हम इसको लिख देंगे एक माइनस साइन थीटा का वर्ग बटा, अब देखिए एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा क्या होता है, cos square theta, cos square theta, क्योंकि sine square theta plus cos square theta एक होता है, तो कॉस स्क्वायर थीटा बराबर क्या हो जाएगा, एक माइनस साइन स्क्वायर थीटा उस सूत्र से। तो एक माइनस साइन थीटा पे भी स्क्वायर है और कॉस थीटा पे भी वर्ग है, देखिए स्क्वायर है, तो इसको लिख देंगे एक माइनस साइन थीटा बटा कॉस थीटा का पूरा पे वर्ग दे देंगे, क्योंकि देखिए दोनों पे वर्ग है, इस पे भी वर्ग है और इस पे भी वर्ग है, तो पूरा पे वर्ग दे देंगे। तो ये हमारा आ गया है मध्य पक्ष, देखिए यही है मध्य पक्ष, तो हम लिख लेंगे यहाँ पे मध्य पक्ष। अब मध्य पक्ष से हम दायां पक्ष लाएंगे, तो देखिए इसको हम लिख सकते हैं इस तरह से, एक बटा cos theta minus sine theta बटा कॉस थीटा, इस तरह इसको लिख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देखिए कॉस थीटा लघुत्तम लेकर के इस तरह लिखा हुआ है, तो अलग अलग करके लिख देंगे, एक बटा cos theta minus sine theta बटा कॉस थीटा, कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। अब देखिए कॉस थीटा यानी एक बटा कॉस थीटा होता है सेक थीटा, क्या होता है सेक थीटा, क्योंकि कॉस थीटा का उल्टा होता है सेक थीटा, तो एक बटा कॉस थीटा क्या हो जाएगा sec theta minus sine theta बटा कॉस थीटा क्या होगा टेन थीटा, साइन थीटा बटा कॉस थीटा होता है टेन थीटा, यानी टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कॉस थीटा, तो उसके जगह पे ये लिख लेंगे और इसका वर्ग कर देंगे, तो ये आ गया हमारा दायां पक्ष। क्या आ गया दायां पक्ष। तो इस तरह से इसको सिद्ध करेंगे।